salasar balaji भगवान हनुमान के भक्तों के लिए एक धार्मिक स्थल है। ये राजस्थान के चूरू जिले में स्थित है। वर्ष भर में असंख्य भारतीय भक्त दर्शन के लिए सालासर धाम जाते हैं। हर वर्ष चैत्र पूर्णिमा और आश्विन पूर्णिमा पर यहाँ पर मेलों का आयोजन किया जाता है। मेलों के समय छह से सात लाख लोग अपने इस देवता को श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ एकत्रित होते हैं। भारत में यह एकमात्र बालाजी का मंदिर है, जिसमें बालाजी की दाढ़ी और मूछ है। बाकी चेहरे पर राम भक्ति में राम आयु बढ़ाने का सिंदूर चढ़ा हुआ है। कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण मुस्लिम कारीगरों ने किया था, जिसमें मुख्य थे फतेहपुर से नूर मोहम्मद और दाऊ। हनुमान सेवा समिति मंदिर और मेलों के प्रबंधन का काम करती है। श्री हनुमान जयंती का उत्सव हर साल चैत्र शुक्ल चतुर्दशी और पूर्णिमा को मनाया जाता है। श्री हनुमान जयंती के इस अवसर पर भारत के हर कोने से लाखों श्रद्धालु यहाँ पहुँचते हैं। सालासर बालाजी धाम हनुमान जी के 10 प्रमुख सिद्ध शक्तिपीठों में से सबसे महत्वपूर्ण स्थल है। सालासर हनुमान जी का मंदिर पूर्वमुखी है, जिसके आग्नेय क्षेत्र में धुनी जलती रहती है। श्री बालाजी के मंदिर की पूर्व दिशा में दो किलोमीटर पर अंजना माता का मंदिर है। शक्तिपीठ का इतिहास सन सत्रह ईस्वी में नागौर के असोटा निवासी साखा जाट को घिटोला के खेत में हल जोतते समय एक मूर्ति मिली। रात को स्वप्न में श्री हनुमान ने प्रकट होकर मूर्ति को सालासर पहुंचाने का आदेश दिया। उसी रात सालासर में भक्त मोहनदास जी को भी हनुमान जी ने दर्शन देकर कहा कि असोटा ठाकुर द्वारा भेजी गई काले पत्थर की मूर्ति को टीले पर जहां बैल चलते चलते रुक जाएं, वहीं श्री बालाजी की प्रतिमा स्थापित कर देना। वो बैलगाड़ी आज भी सालासर धाम में दक्षिण पोल पर दर्शनार्थ रखी हुई है। सालासर में स्वयं हनुमान जी स्वर्ण सिंहासन पर विराजमान हैं। ये विश्व में हनुमान भक्तों की असीम श्रद्धा का केंद्र है। यहाँ हर भक्त की हर मनोकामना पूरी होती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना न भूलें।